हेलो एवरीवन, स्वागत है आप सभी का My Exam YouTube channel पर। तो आज की वीडियो में हम करेंगे हिंदी के प्रीवियस ईयर क्वेश्चन, जो आपके हरियाणा पुलिस के जो एग्जाम हुआ था उसमें सभी के सभी क्वेश्चन हम करेंगे जो पूछे गए थे। तो आने वाले एग्जाम्स के लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट होने वाली है वीडियो। आपकी gram sachiv, patwari, कैनल पटवारी और दुर्गा शक्ति का एग्जाम है जिन बच्चों का, तो उनके लिए बहुत ही इंपॉर्टेंट ये वीडियो होने वाली है। ठीक है, तो हरियाणा पुलिस के जितने भी ट्वेंटी फोर सेट हैं आपको Telegram चैनल पर मिल जाएंगे विद आपकी जो ऑफिशियल आंसर की है उसके साथ आंसर लगे हुए, तो वहाँ पर आप जाकर पीडीएफ देख सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। यदि आपने पहले की वीडियोस नहीं देखी तो वो भी जरूर देखिएगा, आपके क्वेश्चन वहां से रिपीट हो सकते हैं। तो स्टार्ट करते हैं। चैनल को पहली बार देख रहे हैं तो सब्सक्राइब जरूर कर ले, वीडियो को लाइक जरूर कीजिए और कमेंट करके जरूर बताइएगा वीडियो कैसी लगी, क्योंकि आपके हर एक लाइक से मुझे मोटिवेशन मिलता है आपके लिए और वीडियोस लाने का। तो प्लीज़ शेयर ज़रूर करते रहिएगा वीडियो को। तो आज की वीडियो का जो फर्स्ट क्वेश्चन है, विशेष्य के साथ विशेषण का प्रयोग डैश प्रकार से होता है। हर एक क्वेश्चन को हम अच्छी तरह से समझेंगे। यदि आप हिंदी पढ़ना चाहते हैं तो हिंदी के लिए आपको अलग से प्लेलिस्ट मिल जाएगी। तो हमारे चैनल पर जो भी हम हिंदी का टॉपिक करेंगे उसी टॉपिक के हम एमसीक्यू भी करेंगे। हर एक चीज़ की आपको अलग से प्लेलिस्ट बनी हुई मिल जाएगी। ठीक है, तो विशेष्य के साथ जो विशेषण है वो कितने प्रकार से हम यूज़ कर सकते हैं? दो प्रकार से। ठीक है, दो प्रकार से हम यूज़ कर सकते हैं। तो यहाँ पर आप देखेंगे एक विशेष्य शब्द यूज हुआ है और एक आपका विशेषण यूज हुआ है। तो विशेषण वो होते हैं जो विशेषता बताते हैं और विशेष्य वो होते हैं जिसकी विशेषता बताई जाती है। तो ये चीज़ें भी आपको ध्यान रखनी है। नेक्स्ट है, क्रिया विशेषण के कितने भेद हैं? जो क्रिया विशेषण है उसके कितने भेद होते हैं? तो उसके चार भेद होते हैं। ठीक है, क्रिया विशेषण के कितने भेद होते हैं? चार भेद होते हैं। तो आपके जो ये टिक लगे हुए मिल रहे हैं, ये आपकी किसी ने पीडीएफ डाली थी तो ये किसी बच्चे के हैं, तो ये आंसर आप मानकर नहीं चलेंगे, क्योंकि जिसका एग्जाम था उन बच्चों ने यहाँ पर ये टिक मार्क कर रखे हैं। जो मैं आंसर बताऊंगा आपको वही आंसर आपने चेक करने हैं। नेक्स्ट है, जिन स्वरों के उच्चारण में दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है वे कहलाते हैं। तो आपको पता है दीर्घ होता है आपका ह्रस्व होता है, प्लुत होता है। तो आपको देख जो दीर्घ स्वर से भी अधिक समय लगता है तो वो आपके कौन से होते हैं? तो वो आपके होते हैं प्लुत। ठीक है, ह्रस्व में जिसमें कम समय लगे, दीर्घ में ह्रस्व से ज़्यादा लगे, और दीर्घ से भी ज़्यादा किस में लगता है? प्लुत स्वरों में। जो स्वर वाली वीडियो है हिंदी की सबसे पहली वीडियो है, वहाँ पर मैंने डिटेल से पढ़ाया हुआ है, तो वो ज़रूर देखिएगा आप। नेक्स्ट है, हिंदी वर्णमाला में कुल कितने स्वर हैं? तो जो हिंदी वर्णमाला में जो स्वर हैं वो कितने हैं? ग्यारह हैं। ठीक है, तो ग्यारह आपको आंसर लगाना होगा। होते तो दस प्लस तीन है। ठीक है, दस प्लस तीन होते हैं, अलग अलग होते हैं आपके, लेकिन जो माने गए हैं उनसे आपके ग्यारह हैं। नेक्स्ट है, निम्नलिखित शब्द का सही अर्थ क्या है? जो निम्नलिखित शब्द है इसका अर्थ बताना है क्या होता है, तो इसका अर्थ होता है नीचे लिखा गया। ठीक है, इसको क्या बोलते हैं? नीचे लिखा गया होता है उसको हम बोलते हैं निम्नलिखित। आगे चलते हैं।
नेक्स्ट है, किस शब्द का प्रयोग मध्यम पुरुष तथा अन्य पुरुष के साथ आप आदर दिखाने के लिए भी किया जाता है? तो आदर दिखाने के लिए आप किसका यूज करते हैं? आप शब्द का यूज करते हैं। ठीक है, किसका यूज करते हैं? आप। जिसका भी आपको आदर करना होता है तो उसके लिए आप क्या लगाते हैं? आप शब्द का यूज करते हैं। नेक्स्ट है, ठोकरे खाना मुहावरे का अर्थ है। तो ठोकरे खाने का अर्थ क्या होता है? तो ठोकरे खाने का मतलब होता है दुख उठाना। ठीक है, क्या होता है? दुख उठाना। नेक्स्ट है, जिन क्रियाओं के साथ दो कर्मों का प्रयोग हो उसको क्या कहते हैं? तो दो कर्म है तो यहाँ पर क्या हो जाएगा? द्विकर्मक। ठीक है, नाम से ही पता लग जाएगा आपको, दो कर्म यानी कि द्विकर्मक। नेक्स्ट है, अनुपम शब्द का समानार्थ शब्द बताना है, सेम मतलब बताना है अनुपम का। तो अनुपम आपका होता है अपूर्व। ठीक है, अपूर्व है जिसका समान अर्थ है। नेक्स्ट है, अब हमसे सहा नहीं जाता। अब आप खुद ही देखिएगा, वाच्य की अलग से मैंने वीडियो डाली है, वहाँ पर तीनों के तीनों वाच्य अलग से बताए हुए हैं और हर एक वाच्य की पहचान भी आपको बताई हुई है। ठीक है, कर्तृवाच्य, कर्मवाच्य और भाववाच्य। अब हमसे सहा नहीं जाता, ठीक है, तो यहाँ पर आपको क्या मिल गया? हमसे सहा नहीं जाता, तो यहाँ पर हमसे से आपको मिल जाएगा भाव। तो यहाँ पर क्या दिखाया जा रहा है? यहाँ पर भाव। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जहां पर डिटेल पढ़ने की जरूरत है वहां पर हम डिटेल भी पढ़ेंगे। नेक्स्ट है, डैश विशेषणों के आगे ओ जोड़ने से समुदायवाचक विशेषण बनता है। तो कौन से शब्द होते हैं जिनके आगे यदि आप ओ जोड़ दें तो वो क्या बन जाएगा? समुदाय विशेषण। देखिएगा, जैसे आप देखेंगे एक, दो, तीन, ये आपके इस तरह के शब्द होते हैं जिनके आगे आप क्या जोड़ दें, यदि ओ जोड़ दें, जैसे दोनों, तीन ओ, ठीक है, तीनों, चारों, ठीक है, आपने क्या जोड़ दिया लास्ट में? ओ जोड़ दिया, तो ये क्या दिखाएगा? समुदाय को दिखाएगा। तो वो कौन से होते हैं आपके? पूर्णांक। ठीक है, पूर्णांक बोधक आपके विशेषण होते हैं। नेक्स्ट है, संख्यावाचक विशेषण के कितने भेद होते हैं? जो संख्यावाचक विशेषण है उसके कितने भेद होते हैं? तो उसके दो होते हैं, निश्चित और अनिश्चित। ठीक है, कितने हैं? दो, निश्चित और अनिश्चित संख्यावाचक। अगला प्रश्न है, इच्छा का पर्यायवाची शब्द बताना है। तो इच्छा को हम क्या बोलते हैं? इच्छा को हम बोलते हैं अभिलाषा। क्या बोलते हैं? अभिलाषा। तो इससे आपको ये भी आइडिया लग जाएगा कि कौन-कौन से टॉपिक हैं आपको जो आने वाले एग्जाम्स के लिए आपको करने हैं, जिन पर ज़्यादा फोकस आपको करना है। हिंदी के केवल 11 से 12 टॉपिक हैं जो आपके लिए इंपॉर्टेंट है एग्जाम के लिए। ठीक है, तो ज़्यादातर मैंने आपके करवाए हुए हैं, आप देखेंगे हिंदी प्लेलिस्ट आपको अलग से मिल जाएगी और आपको एमसीक्यू की अलग से मिल जाएगी, थ्योरी के साथ साथ आपकी प्रैक्टिस भी होती रहेगी, तो वो वीडियो ज़रूर देखिएगा। वे शब्द जिनका रूप बदल जाता है उसे कौन से शब्द कहते हैं? तो आपके शब्द दो तरह के होते हैं रूप के आधार पर, विकारी और अविकारी। तो विकारी वे होते हैं जिनका रूप बदल जाता है, ठीक है, और जिनका रूप ना बदले वो कौन से होते हैं? अविकारी। तो यहाँ पर पूछा गया जिनका बदल जाता है तो वो होंगे विकारी। नेक्स्ट, देशभक्ति में कौन सा तत्पुरुष समास है? तो देशभक्ति में कौन सा तत्पुरुष समास है? देश के लिए भक्ति, ठीक है, तो यहाँ पर होगा आपका संप्रदान, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, तो वीडियो को लाइक जरूर कीजिए, यदि आपको पढ़ाया हुआ समझ में आ रहा है तो प्लीज़ वीडियो को शेयर जरूर करते रहिएगा साथ के साथ। नेक्स्ट है, पदों के ऐसे व्यवस्थित समूह को जिससे पूर्ण अर्थ का बोध हो उसे क्या कहते हैं? तो पूर्ण अर्थ का जिससे बोध होता है उसको हम क्या बोलते हैं? वाक्य, ठीक है। पद, पद को हम क्या बोलते हैं? शब्द भी बोलते हैं। तो शब्द से मिलकर आपका क्या बनता है? वाक्य। नेक्स्ट है, जो पहले न पढ़ा गया हो उसे क्या बोलते हैं? जो पहले ना पढ़ा गया हो उसको बोलते हैं अपठित। नेक्स्ट है, अध जमा गति अधोगति, तो ये कौन सा संधि का उदाहरण है? ये तो आप देखते ही बता देंगे। तो अध जिसमें विसर्ग आपका बाद में है वो क्या होगा? आपका विसर्ग संधि होगा। नेक्स्ट है, छोटी से छोटी ध्वनि जिसके खंड न हो सके कहलाती है। तो सबसे छोटी ध्वनि कौन सी होती है? पहले ही चैप्टर में यही चीज़ें आपको पढ़ाई गई हैं, वर्ण होती है, ठीक है। वर्ण से मिलकर आपका अक्षर बनता है, अक्षर से शब्द बनता है जिसको पद भी बोलते हैं, और पद से वाक्य बनता है, उपवाक्य वाक्य सभी आपको पढ़ाए हुए हैं। नेक्स्ट है गाय, जो आपके हरियाणा hssc के पहले मैंने करवाए थे चैप्टर, हरियाणा पुलिस से पहले, तब भी ये पढ़ाया था मैंने आपको, खुद ही देख लेना आप हरियाणा hssc जो आपके हिंदी के मैंने करवाए हुए हैं। तो गाय क्या करती है? तो गाय होती है आपकी रंभाती है। क्या करती है गाय? रंभाती है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, जब गुणवाचक विशेषणों का जो विशेष्य है वो लुप्त रहता है तब उनका प्रयोग डैश के समान होता है। तो विशेषण वो होते हैं जो विशेषता बताएं और जिसकी बताई जाए विशेष्य। यदि विशेष्य ही लुप्त हो जाए तो उनका प्रयोग किसके समान होता है? तो उनका प्रयोग होता है संज्ञा के समान, ठीक है। किसके समान होता है? संज्ञा के समान होता है। नेक्स्ट है, भाव जमा अर्थ में कौन सी संधि का उदाहरण है? आप देखेंगे भाव, भाव में भी ए है और अर्थ में भी ए है, तो ए और ए मिलकर आपका क्या होता है? आ, भावार्थ, ठीक है। भाव के लास्ट में पहले शब्द का आखिरी और दूसरे का पहला, ये दोनों मिलकर जो चेंज लाते हैं उसको क्या बोलते हैं? संधि। तो दोनों के दोनों क्या हैं आपके? स्वर हैं। दोनों के दोनों क्या हैं? स्वर हैं। तो किसका उदाहरण है ये? दीर्घ संधि का।
नेक्स्ट है, दशा शब्द का सही अर्थ क्या है? तो दशा शब्द का जो सही अर्थ होता है वो होती है हालत। कहते हैं ना आपकी दशा अब कैसी है, आपकी हालत अब कैसी है। तो दशा शब्द का क्या मतलब होता है? हालत। नेक्स्ट है, जिसकी था का पता न हो, था का मतलब जिसकी गहराई का ना पता लगे उसको बोलेंगे अथा। आ आपका जो है नेगेटिव के लिए यूज करते हैं, नकारात्मक शब्द के लिए यूज करते हैं, तो ए आपने लगा दिया तो जिसका पता ना हो, जिसका पता हो था। अगला प्रश्न है, ग्रीष्म एक तत्सम शब्द है तो उसका तद्भव। तो ग्रीष्म हम किसके लिए यूज करते हैं? गर्मी के लिए। नेक्स्ट है, योजक किसे कहते हैं? जो योजक होते हैं आपके उनको हम क्या बोलते हैं? तो योजक को हम बोलते हैं समुच्चय बोधक अव्यय। ठीक है, योजक को हम क्या बोलते हैं? समुच्चय बोधक अव्यय बोलते हैं। नेक्स्ट है, छात्र शब्द का सही अर्थ क्या है? तो छात्र शब्द हम किसके लिए यूज करते हैं? विद्यार्थी के लिए। अगला है, परीक्षा चल रही थी, यह वाक्य डैश भूतकाल का उदाहरण है। यानी कि परीक्षा चल रही थी तो किसकी बात हो रही है? ये भूतकाल की। और परीक्षा खत्म नहीं हुई थी, चल रही थी तो कौन सा है? अपूर्ण। पूर्ण नहीं हुई थी तो कौन सी है? अपूर्ण भूत। नेक्स्ट है, सार्वनामिक विशेषण को डैश विशेषण भी कहते हैं। तो सार्वनामिक विशेषण कौन से होते हैं? जिनको हम संकेत वाचक भी बोलते हैं। तो संकेत करने के लिए हम क्या यूज करते हैं? यह, वह। ठीक है, तो यही हम क्या यूज करते हैं? सार्वनामिक विशेषण में करते हैं, यह पुस्तक। ठीक है, तो ये हैं संकेतवाचक। अगला है, तूती बोलना मुहावरे का अर्थ है। तो तूती बोलने का मतलब क्या होता है? आपका यश फैलना। कहते हैं ना हर जगह ये मेरी तो तुत्ती बोलती है, यानी कि उसका यश फैला हुआ है हर जगह। अगला प्रश्न है, अगला सेट देखते हैं। अगला सेट है, संबोधक कारक में किस चिन्ह का प्रयोग होता है? जो संबोधन कारक है उसमें किस चिन्ह का प्रयोग हम करते हैं? तो जो संबोधन कारक है उसमें हम कौन से चिन्ह का यूज करते हैं? इस चिन्ह का, विस्मयादि बोधक जो चिन्ह होता है उसका। तो इस चिन्ह को हम क्या बोलते हैं? विस्मयादि बोधक। अगला है, पत्र लिखते समय अपरिचितों को संबोधित करते समय डैश का संबोधन किया जाता है। तो अपरिचित को यदि आप संबोधित करते हैं पत्र लिखते हुए तो आप क्या बोलते हैं? महोदय। अगला है, जिस समास में समस्त पद का कोई भी पद प्रधान ना हो। अब आप खुद ही देख लेना, मैंने समास की वीडियो डाली हुई है, वहां पर आपको हर एक चीज ट्रिक से पढ़ाई हुई है। जिसमें कोई भी पद प्रधान ना हो तो उसको हम क्या बोलते हैं? बहुव्रीहि समास बोलते हैं, यानी कि कोई अन्य पद प्रधान होता है। जिसमें आपका उत्तर पद प्रधान होता है, मैंने आपको करवाया हुआ दत्तक पुत्र से उत्तर कौन देगा? दत्तक पुत्र देगा। तो यहाँ पर भी आपको मैंने करवाया हुआ है द्विगु, तत्पुरुष और कर्मधारय समास। ठीक है, द्वंद्व समास में दोनों होते हैं। ठीक है, ये सभी के सभी आप देख लेना, प्लेलिस्ट आपको मिल जाएगी, वहां से समास से ये क्वेश्चन हर बार आपका पूछा जाता है।
अगला प्रश्न है, इस विराम चिन्ह को क्या कहते हैं? जो ये विराम चिन्ह दिखाया गया है इसको हम क्या बोलते हैं? इंग्लिश में इसको कोलोन बोलते हैं, और यदि हिंदी की बात करें तो उसको हम बोलते हैं उपविराम। ठीक है, अगला प्रश्न है टोपी उछालना। तो टोपी उछालना आसान है, इसको हम बोलेंगे अपमान करना किसी का। अगला सेट है, तो हिंदी आपका ऐसा सब्जेक्ट है जो आपको सिलेक्शन दिलाता है। कई बच्चों के क्वेश्चन हिंदी में बहुत ज़्यादातर गलत होते हैं, हिंदी को वो हल्के में लेते हैं। हिंदी के जो क्वेश्चन पूछे जाते हैं छः से सात क्वेश्चन पूछे जाते हैं आपके हरियाणा एसएससी एग्जाम्स में। यदि आपने सारे के सारे ठीक कर लिए तो आप कट ऑफ से बहुत, यानी कि औरों के कंपटीशन में आगे लेके जाएंगे इसको आप हिंदी। ठीक है, तो हिंदी आपका बहुत ही स्कोरिंग टॉपिक है और बहुत ही कम सिलेबस आपको पढ़ना होता है सेलेक्टेड टॉपिक हिंदी का। यदि आपने वो सेलेक्टेड टॉपिक पढ़ लिए तो हिंदी में आपके फुल ऑन मार्क्स आएंगे। नेक्स्ट है, दो समीप वर्णों के मेल से होने वाले परिवर्तन को क्या कहते हैं? जो समीप वर्ण है, अभी मैंने पढ़ाया था आपको भावार्थ है, यानी कि पहले का आखिरी दूसरे का पहला, दोनों के समीप वर्णों से जो मेल होता है और उसके कारण जो परिवर्तन होता है उसको हम क्या बोलते हैं? तो उसको हम बोलते हैं संधि। नेक्स्ट है नाक का बाल। तो नाक का बाल जो अर्थ होता है उसका मतलब होता है बहुत पर्याय। ठीक है, अगला है क्रिया के जिस रूप से विधान करने की रीति का बोध हो उसे क्या कहते हैं? तो विधान करने की रीति का बोध हो तो उसका पता चलता है अर्थ, हमें क्या बोलते हैं उसको? अर्थ। अगला है अक्षरों या वर्णों के चिन्हों को लिखने की विधि क्या कहलाती है? तो अक्षरों और वर्णों के चिन्हों को लिखने की जो विधि होती है उसको हम क्या बोलते हैं? लिपि। नेक्स्ट है धातु के अंत में लगने वाले प्रत्यय को कौन सा प्रत्यय कहते हैं? जो प्रत्यय धातु के अंत में लगते हैं तो उनको हम क्या बोलते हैं? कृत प्रत्यय। ठीक है, और जो धातु को धातु के अलावा लगते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? तद्धित प्रत्यय। और तद्धित प्रत्यय से, से जो बनने वाले शब्द होते हैं उसको क्या बोलते हैं? तद्धितांत। और कृत प्रत्यय से जो शब्द बनते हैं उसको कृदंत प्रत्यय बोलते हैं। तो ये भी आपको याद रखने हैं। नेक्स्ट है अनेकार्थी शब्द किसे कहते हैं? तो अनेकार्थी यानी कि जिसके अनेक अर्थ हों, अनेक आर्थी यानी कि अनेक अर्थ हो उसको क्या बोलेंगे? अनेकार्थी। जिन शब्दों के एक से अधिक अर्थ होते हैं अनेकार्थी। उल्टा देने वाला विलोम, समान देने वाले समानार्थी। नेक्स्ट है डैश में सर्वनामों की संख्या सबसे अधिक होती है। तो सर्वनामों की सबसे अधिक संख्या जो होती है वो किस में होती है? हिंदी बालबोध व्याकरण में। नेक्स्ट है संज्ञा सर्वनाम विशेषण और क्रिया शब्द लिंग वचन पुरुष और डैश के आधार पर रूप बदलते हैं, काल के आधार पर।
नेक्स्ट है वन जमा उत्सव, वनोत्सव डैश संधि का उदाहरण है, तो कौन सी संधि का है? अब आप देखिए जो वन है, वन में क्या है आपका ए, ए और दूसरे का क्या है उ, तो ए और उ मिलकर आपका क्या होगा यहाँ पर ओ। तो ये कौन सी संधि का है? तो ये है गुण संधि का उदाहरण। अगला है लुटिया डुबोना मुहावरे का अर्थ है, तो जो लुटिया डुबोना है उसका मतलब क्या होता है? काम बिगाड़ना, सारा काम बिगाड़ देना। नेक्स्ट है, अगला है जहां किसी वस्तु या बात का बहुत बड़ा चढ़ाकर या प्रशंसा की जाए वहां कौन सा अलंकार होता है? तो अलंकार की वीडियो थोड़े दिन पहले ही मैंने डाली थी, वहां पर आपको बड़ा पढ़ाया हुआ है अतिशयोक्ति अलंकार, जहां पर कोई चीज आपको ज्यादा बढ़ा चढ़ाकर बताई जाए, ठीक है, तो कौन सा होता है? अतिशयोक्ति अलंकार। अगला प्रश्न है हाथी डैश करता है, तो हाथी की जो ध्वनि है वो बतानी है, तो हाथी क्या करता है? चिंगाड़ता है, हाथी चिंगाड़ता है। अगला प्रश्न है मन जमा विज्ञान मनोविज्ञान कौन सी संधि है? तो ये देखते ही आप बता देंगे विसर्ग संधि है, ठीक है। जिस शब्दों में आपका अंग अह लगा हो लास्ट में तो वो कौन सी होती है? आपकी विसर्ग संधि होती है। अगला है वाच्य के कितने भेद होते हैं? सेम वही पूछ रहे हैं बार बार, वाच्य के कितने भेद होते हैं? तो वाच्य के तीन भेद होते हैं, ठीक है, और सॉरी दो नहीं तीन। अगला है तरन्नी जो शब्द है इसका सही अर्थ बताना है, तो तरन्नी जो शब्द होता है इसका मतलब होता है सूर्य। अगला सेट है, तो आपने हमारे सेकंड चैनल को भी सब्सक्राइब नहीं किया तो वो भी आप ज़रूर सब्सक्राइब कर लीजिएगा यदि आप मैथ एंड रीजनिंग की ट्रिक्स सीखना चाहते हैं। तो यदि आप मुझे कनेक्ट होना चाहते हैं, कोई भी क्यूरी है आपकी, तो आप मुझे इंस्टाग्राम पर फॉलो कर सकते हैं। तो इंस्टाग्राम की जो आईडी है My Exam बाय भूपी आप सर्च कर सकते हैं, या फिर आपको लिंक डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। नेक्स्ट है चौदह सितंबर को हिंदी का राजभाषा घोषित की गई थी, तो कौन सी है? चौदह सितंबर उन्नीस सौ उनचास को जो हिंदी है वो राजभाषा जो है घोषित की गई थी। नेक्स्ट है पाला पड़ना मुहावरे का अर्थ है, जो पाला पड़ना है मुहावरे का अर्थ है तो उसको हम क्या बोलते हैं? जो पाला पड़ना है उसका मतलब क्या होता है? वास्ता पड़ना, किसी से वास्ता पड़ना। नेक्स्ट है निम्नलिखित शब्दों में से कौन सा शब्द उत्तमावस्था का उदाहरण है? तो आपकी तीन अवस्थाएं होती हैं विशेषण की, मूला, उत्तरा और उत्तमा, ठीक है। तो सबसे अच्छा जो होता है वो किसका उदाहरण है? उत्तमावस्था का। अगला है उपसर्ग सदैव शब्द के कहाँ पर जुड़ते हैं? जो उपसर्ग होते हैं वो आपके प्रारंभ में जुड़ते हैं, जो अंत में जुड़ते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? प्रत्यय, उपसर्ग प्रत्यय।
नेक्स्ट है खल का विलोम शब्द बताना है क्या होगा। जो खल होता है इसका विलोम क्या होगा? सज्जन या फिर नेक आदमी। नेक्स्ट है सर्वनाम के कारक रूप केवल सात ही होते हैं, तो कौन सा कारक रूप नहीं होता है? तो सर्वनाम का कौन सा कारक रूप नहीं होता है? तो वो होता है संबोधन कारक। अगला है नेताजी भाषण दे रहे हैं और लोग ध्यान से सुन रहे हैं, तो ये कौन से वाक्य का उदाहरण है? अब आप देखिए दो सरल वाक्य हैं इसमें, और दो सरल वाक्यों को किससे जोड़ा गया है? और से जोड़ा गया है। किससे जोड़ा गया है? और से। तो वो कौन सा होता है आपका संयुक्त वाक्य। ये तीनों के तीनों वाक्य एक स्पेशल वीडियो मैंने बनाई हुई है, सरल संयुक्त एंड मिश्रित वाक्य। हर एक चीज़ को मैंने डिटेल से बताया है, वहाँ पर दस या बारह मिनट की वीडियो है, तो तीनों के तीनों वाक्य आपको वहाँ पर अच्छी तरह से क्लियर हो जाएंगे, वो ज़रूर देखिएगा। आपका यहाँ से क्वेश्चन हर सेट में आपको मिलेगा। तो इसीलिए मैंने आपको बोला है कि जो आपके सेलेक्टेड टॉपिक हैं वही कीजिए जो हरियाणा hssc बार बार पूछ रहा है। नेक्स्ट है हस्त जो है उसका तद्भव शब्द बताना है, तो हस्त किसके लिए यूज होता है? हाथ के लिए। इस विराम चिन्ह को क्या कहते हैं? अब देखिए विराम चिन्ह भी आपके बार बार पूछ रहा है, तो ये भी आपको जरूर करने हैं। तो ये आपका जो विराम चिन्ह है इसको हम क्या बोलते हैं? अल्प विराम बोलते हैं। अगला क्वेश्चन है जो शब्द संज्ञा के स्थान पर प्रयुक्त होते हैं उनको हम क्या बोलते हैं? उनको बोलते हैं हम सर्वनाम। तो जल्दी जल्दी करेंगे ताकि आपको क्लियर हो जाए सबके सब। हर एक क्वेश्चन के बारे में भी हम पढ़ते चलेंगे, टाइम वेस्ट बिल्कुल भी नहीं करना है, आपका समय भी कीमती है। नेक्स्ट पाव, आधा, पौना, स्व आदि उदाहरण है, तो ये किसके हैं? ये है अपूर्ण बोधक विशेषण के। ठीक है, तो अपूर्ण बोधक विशेषण के ये उदाहरण है पाव, आद, पौना, सवा। अगला है मूलावस्था, उत्तरावस्था, उत्तमावस्था किसके अंतर्गत आते हैं? अभी मैंने बताया था विशेषण के अंतर्गत आते हैं। ठीक है, मूला, उत्तरा और उत्तमा। नेक्स्ट है ज्ञानवान जो पुल्लिंग शब्द है इसका स्त्रीलिंग बताना है, तो ज्ञानवान होता है ज्ञानवती। अगला है आगत का विलोम, जो आगत है इसका विलोम शब्द बताना है, उल्टा बताना है, तो आगत का क्या होगा? आ हटा दो आप, गत बन जाएगा। नेक्स्ट है कर्म कारक किसे कहते हैं? तो कर्म कारक किसको बोलते हैं हम? ठीक है, तो कर्म कारक बोलते हैं जिस व्यक्ति या वस्तु पर क्रिया का प्रभाव या फल पड़ने का बोध हो उसको क्या बोलते हैं? कर्म कारक। नेक्स्ट है वे क्रियाएं जो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण आदि शब्दों से बनाई जाती हैं उनको हम क्या बोलते हैं? तो उनको बोलते हैं नाम धातु। क्या बोलते हैं? नाम धातु। नेक्स्ट है, ऐसे शब्द जिनमें एक ही शब्द का दो बार प्रयोग हुआ है तो कौन से होते हैं? पुनरुक्ति। एक ही शब्द में दो बार प्रयोग होते हैं उनको हम बोलते हैं पुनरुक्ति। अलंकार में भी मैंने आपको पढ़ाया हुआ है पुनरुक्ति अलंकार, जिसमें एक ही शब्द बार बार दोहराया जाए, ठीक है, बार बार, छिछी, तो इस तरह के शब्द जो होते हैं। नेक्स्ट है, जनना, भूलना, खोना आदि सकर्मक क्रियाएं बहुधा डैश वाच्य में नहीं आती हैं। तो ये कौन सी वाच्य में नहीं आती हैं? तो आप देखेंगे तो ये कौन सा होता है? ये कर्म वाच्य में नहीं आती है, ठीक है। नेक्स्ट है, जिन शब्दों का प्रयोग बोलने वाला सुनने वाले के लिए करता है वे कौन से पुरुषवाचक होते हैं? अब एक बोलने वाला होता है और एक सुनने वाला होता है, तो उसको हम क्या बोलते हैं? मध्यम, सेकंड पर्सन। अगला है, चारु चंदल चंद्र की चंचल किरणें में कौन सा अलंकार? तो एक जो आपका वर्ण है बार बार रिपीट हो, चैब आपका बार बार हो रहा है रिपीट, तो उसको हम क्या बोलते हैं? अनुप्रास अलंकार। नेक्स्ट है, क्रिया से आज्ञा, उपदेश, निषेध आदि का बोध हो तो उसको क्या बोलते हैं? तो आज्ञा शब्द है तो यहाँ पर क्या होगा? आज्ञार्थ। आज्ञार्थ क्रिया से हमें पता चलता है। अगला है, विकारी कृदंत कितने प्रकार के होते हैं? जो विकारी कृदंत होते हैं तो कृदंत कौन से होते हैं? जो कृत प्रत्यय से आपके बनते हैं, ठीक है। तो कृत से आपके जो बनते हैं उनको क्या बोलते हैं? कृदंत शब्द बोलते हैं। तो यहाँ पर जो विकारी होते हैं ये आपके कितने प्रकार के होते हैं? तो ये होते हैं चार प्रकार के, ठीक है, विकारी और अविकारी। विकारी पूछा है तो विकारी यहाँ पर चार प्रकार के होते हैं। अगला प्रश्न है, राजमहल शब्द का उदाहरण है। तो राजमहल जो शब्द है ये यौगिक शब्द का उदाहरण है, क्योंकि ये दो शब्दों के मेल से बना है, राजा और महल, राजा का महल, ठीक है। तो यानी कि योग से बना है तो यौगिक। तो तीनों के तीनों मैंने आपको पढ़ाए हुए हैं, तो ये भी जरूर देखिएगा, रूढ़, यौगिक और योग रूढ़। इसकी प्रैक्टिस सेट भी आपको करवाई हुई है अच्छे से। तो जिन बच्चों ने ये क्वेश्चन मेरे देखे होंगे तो वो आसानी से कर लेगा हिंदी के क्वेश्चन, ठीक है। दो भिन्न भिन्न व्यंजनों के परस्पर मेल को हम क्या बोलते हैं? अब देखिए दो भिन्न भिन्न व्यंजन है, पहला ही चैप्टर में आपको पढ़ाया हुआ है स्वर व्यंजन। तो दो भिन्न भिन्न व्यंजन होते हैं, संयुक्त व्यंजन आपने पढ़े होंगे। संयुक्त व्यंजन होते हैं आपके चार, कक्ष त्र, ठीक है, यानी कि कक्ष जो होता है, त्र जो होता है, जे जो होता है, यानी कि जो अलग अलग व्यंजनों से मिलकर बना होता है उसको हम क्या बोलते हैं? संयुक्त। जिस तरह से आपका संयुक्त वाक्य होता है, दो सरल वाक्य से मिलकर जो बनता है संयुक्त, और जो दो व्यंजनों से मिलकर बनता है वो संयुक्त व्यंजन।
अगला है, जिसके आने की तिथि निश्चित ना हो उसको हम क्या बोलते हैं? तो बोलते हैं अतिथि। तिथि, अतिथि, ए आपने लगा दिया, नकारात्मक हो गया जिसका पता ही नहीं था, अथा, ये भी हम पढ़ चुके हैं। अगला है, तुम मन लगाकर पढ़ते तो अवश्य पास हो जाते, तो कौन सा भूतकाल का उदाहरण है? तो ये आपका किसके अंदर आता है? जो कार्य हो सकता था लेकिन न हुआ हो, ठीक है, जो कार्य हो सकता था लेकिन न हुआ हो उसको हम क्या बोलते हैं? हेतु, हेतुमद। यदि वो मन लगाकर पढ़ता तो अवश्य पास हो जाता, तो मन लगाकर नहीं पढ़ा तो पास नहीं हुआ। उल्टा अर्थ देने वाले शब्द कौन से होते हैं? आपके विलोम शब्द होते हैं। अगला है, पूर्वकालिक कृदंत अव्यय किसे कहते हैं? तो पूर्वकालिक कृदंत आपके कौन से होते हैं? तो ये होते हैं आपका, यह अव्यय धातु के रूप में रहता है या धातु के अंत में के कर करके जोड़ने से बनता है। धातु के रूप में रहता है तो पूर्वकालिक कृदंत अव्यय आपके होते हैं। अगला है, कारक कितने प्रकार के होते हैं? तो कारक होते हैं आपके आठ प्रकार के। कर्ता, ने, कर्म, को, ये आपने पढ़े होंगे कितने प्रकार के होते हैं, ये आठ प्रकार के। अगला है, विशेषण के जिस रूप से दो से अधिक वस्तुओं में किसी एक के गुण की अधिकता व न्यूनता सूचित होती है तो उसे क्या बोलते हैं? तो आपके तीन होते हैं, मूला, उत्तरा और उत्तमा। ठीक है, तो दो से अधिक के लिए आप क्या यूज करते हैं? तो वो यूज करते हैं उत्तमा, सबसे अच्छा, यानी कि दो से अधिक के लिए यूज कर रहे हैं तो उत्तमा, दो के लिए कर रहे हैं तो उत्तरा, यदि सिंपल यूज कर रहे हैं तो मूला। अगला है, राधा गाती है और मीरा नाचती है, संयुक्त वाक्य उदाहरण है, तो इसे मिश्रित वाक्य में बदलिए। तो ये संयुक्त कैसे है? राधा गाती है एक है, मीरा नाचती है, और इनको दोनों को क्या कर दिया, और से जोड़ दिया तो संयुक्त हो गया। अब इसको मिश्रित में बदलना है तो मिश्रित में कैसे बदलेंगे? तो मिश्रित आपके होते हैं जो आपके पेयर वाले वर्ड होते हैं, जो आपके हमेशा एक साथ यूज होते हैं, उनको यूज करके बनाया जाता है। जब राधा गाती है तब मीरा नाचती है, तो जब तब इधर उधर जो आपके शब्द इकट्ठे यूज होते हैं, एक साथ यूज होते हैं, उनसे मिलकर आपके मिश्रित वाक्य जो है बनते हैं। तो डिटेल से पढ़ने के लिए वीडियो ज़रूर देखिएगा, आपकी छोटी सी वीडियो है, आपको सब क्लियर हो जाएगा। नेक्स्ट है, पूर्ण भूतकाल किसे कहते हैं? जो पूर्ण भूतकाल है वो किसको कहते हैं? तो हम बोलते हैं क्रिया के बहुत समय पहले कार्य के होने का बोध हो। क्रिया के जिस रूप से बहुत समय पहले कार्य के होने का बोध हो उसको क्या बोलते हैं? पूर्ण भूतकाल।
अगला है वह शास्त्र है जो भाषा के शुद्ध रूप का ज्ञान करता है और भाषा को स्थायी एवं मानक रूप प्रदान करता है, तो वो क्या होता है? व्याकरण। व्याकरण शास्त्र है आपका। अगला है अग्नि, जल, कोकिल और सूर्य कौन से शब्द के उदाहरण हैं? तो ये आपके तत्सम शब्द के उदाहरण हैं, ठीक है। अगला है आमरण, आजन्म, आजीवन आदि में कौन सा उपसर्ग है? तो आप मुझे बताएंगे उपसर्ग इसमें कौन सा है? आ है, ठीक है, सभी में आ उपसर्ग लगा है। और जो आ उपसर्ग है ये कहाँ पर लगते हैं? शब्दों के स्टार्टिंग में, प्रारंभ में लगते हैं। तो ये कौन से होते हैं आपके? संस्कृत का। जो आ उपसर्ग है आपका कौन सा है? ये संस्कृत का है आपका। नेक्स्ट है जिज्ञासा शब्द का अर्थ है, यानी कि जानने की इच्छा रखने वाला जिज्ञासा। अगला है संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया शब्द के अंतर्गत आते हैं। तो संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया किस के अंतर्गत आते हैं? तो आपका होता है अविकारी, ठीक है, विकारी के अंतर्गत आते हैं संज्ञा, सर्वनाम, विशेषण और क्रिया। और अविकारी के अंतर्गत आते हैं आपके क्रिया विशेषण हो गया, समुच्चय बोधक हो गया, ये सारे के सारे अविकारी में। अगला है जिन वाक्यों में केवल एक ही उद्देश्य और एक ही विधेय हो तो वो आपके हमेशा कौन से होते हैं? सरल वाक्य, जिसमें आपका एक सब्जेक्ट, इंग्लिश में बात करें तो एक आपका क्या हो, ऑब्जेक्ट हो, यानी कि एक उद्देश्य और एक विधेय हो, उसको हम क्या बोलते हैं? सरल वाक्य। नेक्स्ट है जिन शब्दों का एक ही अर्थ होता है वो कौन से होते हैं आपके? एकार्थी। एक अर्थ हो एकार्थी, ठीक है, अनेक अर्थ हो अनेकार्थी। नेक्स्ट है विशेषण के किस अवस्था में किसी व्यक्ति, वस्तु अथवा स्थिति की विशेषता बताने वाले सामान्य कथन में विशेषण शब्द अपने मूल रूप में प्रयोग किए जाते हैं, इसमें किसी प्रकार की तुलना नहीं होती। तो किसी प्रकार की तुलना नहीं होती, मैंने अभी बताया था आपको मूला, यदि दो के बीच में हो तो उत्तरा, तो दो से अधिक के बीच में हो तो उत्तमावस्था। अगला है नीडर समास का उदाहरण है। तो नीडर आपका कौन से समास का उदाहरण है? तो नीडर में आपका नी अव्यय लगा है, तो ये क्या हो जाएगा? अव्यय भाव समास आपका हो जाएगा, ठीक है, कौन सा हो जाएगा? अव्यय भाव समास। अगला है काव्य का सौंदर्य बढ़ाने वाले तत्व को हम क्या बोलते हैं? अलंकार, आभूषण, ठीक है, अलंकार। नेक्स्ट है समास से बनने वाले शब्द को कहलाते हैं। जो समास से बनने वाले शब्द हैं उसको क्या बोलते हैं? समस्त पद, ठीक है।
अगला है, जो क्रियाएं कर्ता द्वारा स्वयं कार्य न करके किसी अन्य व्यक्ति को कार्य करने के लिए प्रेरित करते हैं, तो किसी अन्य को प्रेरित करे खुद ना करके, उसको क्या बोलते हैं? प्रेरणार्थक। किसी दूसरे को प्रेरणा देकर करवाए, ठीक है, किसी दूसरे को। आप जैसे बोले, क्या बोलेंगे, सुमित ने, सुमित ने आपका देखेंगे अनीता से काम करवाया, ठीक है, किसी दूसरे को प्रेरणा देकर कार्य करवाए, खुद ना करके करे। अगला है, स्वर से स्वर का मेल होने पर जो परिवर्तन होता है उसको क्या बोलते हैं? अब स्वर से स्वर का मेल हो और जो परिवर्तन हो उसको क्या बोलते हैं? स्वर संधि। और ये स्वर संधि के आपके उदाहरण हैं दीर्घ संधि, वृद्धि संधि, यण संधि, अयादि संधि। यहाँ पर पूछा है स्वर से स्वर का मेल, तो कौन सी संधि? स्वर संधि। अगला है, दधि एक तत्सम शब्द है, इसका तद्भव, तो दधि जो हम यूज करते हैं दही के लिए यूज करते हैं। राघव सामान बेचेगा, यह वाक्य कर्तृवाच्य में है, इसे कर्म वाच्य में। तो राघव सामान बेचेगा तो राघव द्वारा सामान बेचा जाएगा, तो ये कौन सा हो जाएगा आपका कर्म वाच्य। नेक्स्ट है, जिन संज्ञा या सर्वनाम शब्दों की विशेषता बताई जाती है तो उनको हम क्या बोलते हैं? तो जिसकी विशेषता बताई जाती है उसको हम क्या बोलते हैं? विशेष्य। अगला है, बच्चे शेर को देखकर डर गए, तो इस वाक्य में कौन सा कारक है? तो शेर को देखकर डर गए तो कर्ता ने कर्म को, ठीक है, तो कौन सा है ये? कर्म कारक का उदाहरण है। अगला है, डैश वे धातु हैं जिन जो किसी दूसरे शब्द से न बने हों, जैसे करना, बैठना, चलना। तो कौन सी धातु होती है जो दूसरे से नहीं बनती? तो वो कौन सी होती है? मूल धातु। जो दूसरों से मिलकर बनती है वो यौगिक है, एक से अधिक है। प्रेरणार्थक अभी हमने किया, किसी दूसरे को प्रेरणा दे तक देकर कोई कार्य करवाए उसको क्या बोलते हैं? प्रेरणार्थक। ठीक है, अगला सेट है, आपको शायद इसमें थोड़ा सा कम दिख रहा होगा, मैं आपको बोलकर बता देता हूं। जो काम मानवता के विरुद्ध हो उसको क्या बोलते हैं? अमानवीय। मानवता के विरुद्ध हो उसको अमानवीय। अगला है, कर्मणि प्रयोग किसे कहते हैं? कर्मणि प्रयोग पूछा है तो कर्म वाच्य में आपका क्रिया का प्रयोग कर्म के लिंग और वचन के अनुसार होता है, ठीक है। तो यहाँ पर आपका बी हो जाएगा, कर्म वाच्य में क्रिया का प्रयोग कर्म के लिंग और वचन के अनुसार होता है। थोड़ा सा साफ नहीं दिखाई दे रहा है इसमें। अगला है, रमा ने नीले रंग की साड़ी खरीदी है, वाक्य सरल वाक्य में है, संयुक्त वाक्य में बदलिए। तो सरल है, रमा ने नीले रंग की साड़ी खरीदी, तो आपको संयुक्त में बदलना है। तो संयुक्त कैसे बदलते हैं आप? और एवं या अथवा जोड़कर बनाते हैं, ठीक है। तो आप कैसे बोलेंगे, रमा ने साड़ी खरीदी और उसका रंग नीला है, ठीक है, इस तरह से आप जोड़ेंगे।
अगला है वर्णों के सार्थक समूह को क्या कहते हैं? तो वर्णों के सार्थक समूह को हम क्या बोलते हैं? शब्द। ठीक है, वर्णों से आपका क्या बनता है? शब्द। अगला है सवसुर जो है तद्भव शब्द है किसका? तो सवसुर जो है तो इसका तद्भव क्या हो जाएगा? ससुर। ठीक है, तो ये थे आज की वीडियो के आपके हिंदी के क्वेश्चन। यदि आपको वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर कीजिए, शेयर नहीं किया है तो शेयर ज़रूर कर दीजिएगा, सब्सक्राइब भी ज़रूर कर लीजिएगा और बेल आइकन को ज़रूर प्रेस कर लें ताकि जब कभी भी वीडियो आए तो आपको नोटिफिकेशन मिल जाए। तो वीडियो आती है तो बच्चों को नोटिफिकेशन नहीं मिल पाता है। तो आज की वीडियो में इतना ही, धन्यवाद।